तो स्वागत है आपका डेली वैकेंसी न्यूज़ चैनल में। दोस्तों, आज हम फिर से छत्तीसगढ़ के अलग अलग विभागों एवं एवं अलग अलग जिलों से यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण भर्ती विज्ञापन लेकर उपस्थित है दोस्तों, जिसके बारे में आज संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से यहाँ पे शेयर करेंगे दोस्तों। तो वीडियो पे जो है अंत तक जरूर बने रहिए दोस्तों। तो चलिए बिना किसी टाइम इसके सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे जारी हुए विज्ञापनों के बारे में यहाँ पे देखते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों, जैसा कि आपके स्क्रीन में शो हो रहा है, कार्यालय न्यायाधीश कुटुंब न्यायालय Janjgir Champa द्वारा यहाँ पे विज्ञापन जारी किया गया है दोस्तों। कुटुंब न्यायालय में यहाँ पे भर्ती होगा, जिसके लिए आवेदन पत्र प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि दिनांक 25 अगस्त 2022 शाम पाँच बजे तक आपको जो है आवेदन करना होगा। आवेदन कैसे करना है उस पर भी हम इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों। तो कुटुंब न्यायालय Janjgir Champa की स्थापना में स्टेनोग्राफर सहायक ग्रेड तीन, टाइपिस्ट, सेल अमीन आदि का लेखक, वाहन चालक, भृत्य एवं आकस्मिकता निधि मद के कर्मचारी, वाटरमैन, स्वीपर, चौकीदार के निम्न रिक्त पदों पर सीधी भर्ती से पूर्ति हेतु यहाँ पे अर्हता प्राप्त भारतीय नागरिकों से यहाँ पे आवेदन आमंत्रित किया गया है। अभ्यर्थियों से दिनांक 25 अगस्त जो शाम पाँच बजे तक निर्धारित प्रारूप में ऑफलाइन आवेदन यहाँ पे आपको प्रस्तुत करना होगा दोस्तों। रिक्त पद का नाम जैसे कि मैंने यहाँ पे बता दिया है, देख सकते हैं आप, स्टेनोग्राफर के लिए एक पद है, टाइपिस्ट, सेल अमीन, आदेशिका लेखक, सहायक ग्रेड तीन के लिए जो है चार पोस्ट यहाँ पे रिक्त है, वाहन चालक के लिए दो पोस्ट है, वृत्त के लिए एक पोस्ट है और आकस्मिकता निधि से वेतन प्राप्त करने वाले कर्मचारी, वाटरमैन, स्वीपर, चौकीदार के लिए तीन पोस्ट यहाँ पे रिक्त है दोस्तों। यहाँ पे महत्वपूर्ण टिप हम देख लेते हैं तो देख, देख सकते हैं यहाँ पे अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षित पद जो है केवल छत्तीसगढ़ के मूल निवासियों के लिए आरक्षित है और जिस इसमें केवल छत्तीसगढ़ के मूल निवासी आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं आप। और इसमें हम योग्यता एवं वेतनमान की बात करें तो यहाँ पे हिंदी स्टेनोग्राफर हेतु यहाँ पे वेतन आपको लेवल सेवन के हिसाब से अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये तक का वेतन इसमें दिया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता दोस्तों किसी विश्वविद्यालय से अनारक्षित वर्ग के लिए मिनिमम पैंतालीस परसेंट एवं आरक्षित वर्ग के लिए मिनिमम चालीस परसेंट अंकों के साथ यहाँ पे स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण होना मांगा गया है दोस्तों। अगला है छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश शीघ्र लेखन तथा मुद्र लेखन परीक्षा बोर्ड, यहाँ पे आपको उत्तीर्ण होना आवश्यक है, तभी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और जो है दोस्तों आपको कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग की गति 500 की डिप्रेशन प्रति घंटा होना चाहिए। अभ्यर्थी को diploma in computer application, DCA, MS Word तथा इंटरनेट का न्यूनतम कंप्यूटर ज्ञान होना चाहिए, या फिर आप आईटीआई किए हैं कोपा ट्रेड से तो भी इसमें मान्य होंगे दोस्तों। अगला है सहायक ग्रेड तीन के लिए, जिसमें कि टाइपिस्ट, सेल अमीन, आदेशिका लेखक के पद हेतु यहाँ पे वेतन आपको उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपया दिया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता दोस्तों जैसे कि मैंने अभी बताया है, यहाँ पे जो है अनारक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम पैंतालीस परसेंट और आरक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम चालीस परसेंट अंकों के साथ स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण यहाँ पे मांगा जाएगा दोस्तों। अभ्यर्थी को कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग आपको आना चाहिए और पाँच हज़ार की डिप्रेशन का आपका गति होना चाहिए और यहाँ पे किसी भी कंप्यूटर कोर्स में एक वर्षीय डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए दोस्तों। अब बात करते हैं वाहन चालक के लिए, तो यहाँ पे आपको इसमें वेतन उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपया दिया जाएगा। योग्यता जो है किसी माध्यमिक शाला द्वारा यहाँ पे कक्षा आठवीं का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, यानी कि आठवीं पास उत्तीर्ण होना चाहिए और हल्का मोटर यान का वैध अनुगतिधारी, यानी कि आपके पास लाइसेंस होना चाहिए गाड़ी चलाने का। और अगला है दोस्तों यहाँ पे भृत्य के पद हेतु, जिसमें कि आपको वेतन पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये दिया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता है पाँचवीं पास और यहाँ पे देख सकते हैं सेवा कार्य करने हेतु तत्पर तथा आवेदित पद से संबंधित कार्य में आपको पास अनुभव होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं आकस्मिकता निधि से वेतन प्राप्त करने वाले कर्मचारी वाटरमैन स्वीपर चौकीदार के पद हेतु शैक्षणिक योग्यता कक्षा पाँचवीं परीक्षा उत्तीर्ण यहाँ पे मांगा गया है और यहाँ पे अनुभव भी मांगा गया है दोस्तों। आयु सीमा एवं पात्रता की बात करें तो जो है बोला गया है आपका रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन होना चाहिए दोस्तों। और यहाँ पे देख सकते हैं आप कार्यरत शासकीय सेवकों को छूट यहाँ पे दिया जाएगा। कोई भी उम्मीदवार जिसने न्यूनतम आयु सीमा के पूर्व विवाह कर लिया हो, नियुक्ति के पात्र यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे देख सकते हैं प्रत्येक ऐसे अभ्यर्थी पात्र होंगे जिनकी आयु दिनांक एक जनवरी 2022 को 18 वर्ष से कम तथा 30 वर्ष से अधिक न हो, यहाँ पे बोला गया। और यहाँ पे दोस्तों छत्तीसगढ़ के स्थानीय एवं मूल निवासियों को जो है यहाँ पे उच्चतर आयु सीमा 40 वर्ष यहाँ पे रखा गया है। जो अभ्यर्थी अभ्यर्थी उच्चतर आयु सीमा में छूट चाहते हैं उन्हें संबंधित दस्तावेज आपको प्रस्तुत करना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं उच्चतर आयु सीमा में यहाँ पे छूट के लिए क्या क्या लगेगा वो सब इसमें दिया गया है दोस्तों। इसका अवलोकन करना चाहते हैं तो आप PDF का अवलोकन आपको जो है टेलीग्राम चैनल में प्राप्त हो जाएगा। और दोस्तों इसमें आपको आवेदन का प्रारूप यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा PDF का अंत में दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं संपूर्ण जानकारी इसमें दिया गया है। चयन प्रक्रिया मेरिट के आधार पर यहाँ पे लिया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आवेदन का प्रारूप दिया गया है दोस्तों, इसको आप प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। तो दोस्तों बढ़ते हैं अब हम अगले विज्ञापन की तरफ। अगला रिक्रूटमेंट है दोस्तों यहाँ पे एनटीपीसी लिमिटेड द्वारा यहाँ पे जारी किया गया है दोस्तों, जिसमें कि आप देख सकते हैं name of post chief digital officer के पोस्ट के लिए यहाँ पे यह रिक्रूटमेंट जारी किया गया है, जिसमें कि क्वालिफिकेशन यहाँ पे बीई बी टेक यहाँ पे या फिर सी एस I T किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से यहाँ पे बोला गया है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसमें अपर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे फिफ्टीन ईयर जो है बोला गया है इसमें, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और केवल एक ही पोस्ट यहाँ पे अनारक्षित है दोस्तों, जिसमें कि आप आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन माध्यम से। इसमें आपको आवेदन करना होगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं सभी जानकारी इसमें दिया गया है। और यहाँ पे जो है आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा इस वेबसाइट में दिए गए, जैसा कि आपके स्क्रीन में शो हो रहा है career dot N T P C dot com dot in पर जो है आपको विजिट करना है और इसमें जो है दोस्तों आपको ऑनलाइन माध्यम से आवेदन करना होगा। दोस्तों बढ़ते हैं हम अब अगले विज्ञापन की तरफ। अगला वैकेंसी है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं college of agriculture research station Patan Durg जिला द्वारा यहाँ पे निकल के आ रहा है दोस्तों, जिसमें कि गेस्ट टीचर के लिए जो है यहाँ पे रिक्रूटमेंट जारी किया गया है।
इसके लिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बीएससी ऑनर्स कोर्स के लिए जो है यहाँ पे यहाँ पे निकाला गया है, जिसमें कि निम्नलिखित सब्जेक्ट यहाँ पे देख सकते हैं आप। Agri station and social science के लिए एक पोस्ट है, plant molecular biology and biotechnology के लिए एक पोस्ट है, live stock and production management के लिए भी यहाँ पे एक पोस्ट यहाँ पे रिक्त है दोस्तों। मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे मास्टर डिग्री मांगा गया है जो है संबंधित सब्जेक्ट में, और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आप पचपन परसेंट मिनिमम आपका होना चाहिए। और यहाँ पे नेट सेट यहाँ पे क्वालिफाइंग अगर आप है तो इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको वेतन जो है पर डे पंद्रह सौ रुपये यहाँ पे दिया जाएगा। उसके हिसाब से मैक्सिमम जो है आपको चालीस हज़ार पर मंथ यहाँ पे आपको दिया जाएगा दोस्तों। अगर आपने पीएचडी प्लस नेट अगर किया है तो उस पर भी जो है आपको इस प्रकार का वेतन यहाँ पे दिया जाएगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको ऑफलाइन माध्यम से यहाँ पे आवेदन करना होगा या दिए गए पते पर, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप। और दोस्तों इसमें अगर आप अधिक जानकारी चाहते हैं तो वेबसाइट में विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और 18 अगस्त तक इसमें आपको जो है डाक के माध्यम से आवेदन करना होगा दोस्तों। यहाँ पे आवश्यक जानकारी इसमें दिया गया है, तो आपको जो है दोस्तों इसमें देख सकते हैं आप आवेदन का प्रारूप यहाँ पे दिया गया है, इसका प्रिंट आउट निकलवा कर आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। देख सकते हैं आप संपूर्ण जानकारी दिया गया है। इसके अलावा और कोई डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बढ़ते हैं अब अब इन्होंने अगले विज्ञापन की तरफ। अगला रिक्रूटमेंट है दोस्तों यहाँ पे AIIMS Raipur द्वारा यहाँ पर जारी किया गया है, जिसमें कि दोस्तों आप नेम ऑफ पोस्ट देख सकते हैं आप क्लिनिकल रिसर्च कोऑर्डिनेटर के लिए है। और अगला पोस्ट है दोस्तों lab technician and data entry operator के लिए एक एक पोस्ट यहाँ पे रिक्त हैं, जिसके लिए जो है आपको ईमेल के माध्यम से इसमें आवेदन करना होगा दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप संपूर्ण जानकारी इसमें दिया गया है। एज लिमिट यहाँ पे देख सकते हैं अधिकतम जो है पैंतीस ईयर यहाँ पे मांगा गया है, तो आप देख सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको सैलरी जो है क्लिनिकल रिसर्च कोऑर्डिनेटर के लिए पैंतीस हज़ार यहाँ पे दिया जाएगा। Lab technician cum data entry operator के लिए आपको जो है पंद्रह हज़ार इसमें वेतन दिया जाएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे बीएससी नर्सिंग ग्रेजुएट यहाँ पे मांगा गया है और ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट भी यहाँ पे मांगा गया है दोस्तों। साथ में यहाँ पे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी यहाँ पे मांगा गया है दोस्तों। और यहाँ पे देख सकते हैं क्लिनिकल रिसर्च के लिए जो है क्या क्या एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसी प्रकार lab technician cum data entry operator के लिए भी यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है दोस्तों। आपको अब how to apply की बात करें तो दोस्तों आपको यहाँ पे जैसा कि आपके स्क्रीन में शो हो रहा है ईमेल आईडी यहाँ पे दिया गया है। इस ईमेल आईडी में इस आवेदन का फॉर्म यहाँ पे दिया गया है। PDF का अंत में मैं उसको भी आपको दिखाऊंगा दोस्तों, उसको अच्छे से फिलअप करना है और आपके जितने भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे योग्यता के अनुसार यहाँ पे मांगा गया है उसको स्कैन करके इस ईमेल आईडी पर आपको सेंड करना है दोस्तों। और आपको जो है इसमें 8 अगस्त तक सेंड कर सकते हैं इसमें।
और यहाँ पे देख सकते हैं संपूर्ण जानकारी इसमें दिया गया है दोस्तों। अगर आप इस PDF का अवलोकन करना चाहते हैं तो सभी PDF का डाउनलोड लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पर प्राप्त हो जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस देख सकते हैं आप। बोला गया है कि list of eligible candidate will be display on the website of AIIMS Raipur to separate call letter admit card will be issue. अगर आप इसमें सेलेक्टेड होते हैं तो जो है आपका जो है मेरिट लिस्ट यहाँ पे बनाया जाएगा, उसका जो है वेबसाइट में AIIMS Raipur के वेबसाइट में अपडेट कर दिया जाएगा। तो अगर आप इसमें आवेदन करते हैं तो जो है इसमें रेगुलर आप चेक करते रहेंगे दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं संपूर्ण जानकारी इसमें दिया गया है। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आवेदन पत्र का प्रारूप इसमें यहाँ पे दिया गया है। तो आपको इसको अच्छे से फिलअप करना है, उसके बाद स्कैन करके मैंने जो ईमेल आईडी बताया है दोस्तों उसमें आपको सेंड कर देना है दोस्तों। तो इसके अलावा और कोई डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं इसी प्रकार से एक और नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।